अस्सलाम वालेकुम बच्चों। बच्चों, आज मैं आपको Sufi Tabassum की नज़म totbatotkibakri सुनाऊंगी। टोट बटोट ने बकरी पाली, दुबली पतली टांगों वाली। दिन और रात मिठाई खाए, मक्खन दूध मलाई खाए। हलवा रबड़ी दही पनीर, यखनी दलिया खिचड़ी खीर। जो कुछ आए चट कर जाए, फिर भी उसको होश न आए। एक दिन की तुम सुनो कहानी, बकरी को याद आई नानी। एक दिन की तुम सुनो कहानी, बकरी को याद आई नानी। कितना ही समझाया उसको, फुसलाया बहलाया उसको। वो थी अपने मन की रानी, टोट बटोट की बात न मानी, टोट बटोट की बात न मानी। जंगल को चल पड़ी अकेली, बकरी तेरा अल्लाह बेली। मैं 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 करती थी वो, जी में लेकिन डरती थी वो। या अल्लाह कोई शेर न आए, यूं ही मुझको खा ना जाए। वही हुआ जिस बात का डर था, रास्ते में एक शेर का घर था। मैं मैं सुनकर बाहर आया, बकरी देख के जी ललचाया। शेर को देख के डर गई बकरी, डर गई क्या बस मर गई बकरी। बोली दुबली बकरी हूँ मैं, देख तो मुझ में जान नहीं है। क्या तू मुझको खा जाएगा, ये तो शेर की शान नहीं है। नानी के घर जाऊंगी मैं, मोटी होकर आऊंगी मैं। नानी के घर जाऊंगी मैं, मोटी होकर आऊंगी मैं। फिर उस वक्त मुझे तुम खाना, जैसे चाहो मज़े उड़ाना। शेर पुकारा जाओ जाओ, जल्दी मोटी होकर आओ। बकरी नानी के घर आई, सारी उसको बात बताई। नानी बोली वारी जाऊं, जो तुम चाहो वही खिलाऊं। चारा खाओ घास भी खाओ, दाल भी खाओ मांस भी खाओ। दो दिन में बन ठन गई बकरी, फूल के कुप्पा बन गई बकरी। नानी ने एक ढोल बनाया, ढोल में बकरी को बिठलाया। बोली सुन मेरे गोल मगोल, चलता जा और मुंह ना खोल। शेर ने ढोल को आते देखा, तेजी से बल खाते देखा।
गरज के बोला, ढोल रे ढोल, कहाँ चला है जल्दी बोल। कहाँ गई है मेरी बकरी? बोला, ये है तेरी बकरी। बकरी की आवाज़ जो आई, शेर पुकारा, है हैं हैं। ये कहकर एक पंजा मारा। बकरी बोली, मैं मैं मैं। टोट बटोट का तोता बोला, टोट बटोट की टे टे टे। जी प्यारे बच्चों, मुझे उम्मीद है आप लोगों को मेरी ये नज़म बहुत पसंद आई होगी। तो मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना नहीं भूलें। Thank you.